स्कूल का पॉइंट क्या है? मतलब स्कूल का बेसिक प्रेमिस क्या है? हम बच्चे अंदर जाते हैं और ऑलमोस्ट एडल्ट्स बाहर निकलते हैं। स्कूल के हिसाब से ये हमारी सीखने, लिखने, पढ़ने की उम्र है और हमारे उस उम्र में काफ़ी सवाल होते हैं और स्कूल कहता है तुम्हारे हर सवाल का जवाब यहाँ मिलेगा। Maths, science, language, history, geography, फिर आगे जाकर इकोनॉमिक्स, स्टैट्स या प्री मेड केमिस्ट्री, बायोलॉजी, क्योंकि स्कूल को लगता है कि एक टीनेजर को ये सब जानना है। लेकिन वही स्टूडेंट जो केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ रही है, उसके अंदर भी कुछ केमिकल और बायोलॉजिकल हो रहा है। उस सब के बारे में भी उसके पास कई सवाल हैं, लेकिन स्कूल के पास ऐसी कोई क्लास नहीं है। स्कूल तो कहता है ये सब सवाल ही मत करो। तो फिर एक टीनेज स्टूडेंट प्यार, मोहब्बत और इश्क के बारे में कहाँ से सीखे? हाँ, मेरा नाम है Lakshya Datta और आप सुन रहे हैं School Of Ishq. ये कहानी है एक ऐसे स्कूल की जिसके स्टूडेंट्स को स्पेस के ब्लैक होल में कम और इश्क के ब्लैक होल में ज़्यादा इंटरेस्ट है। ये है episode six, day two, Tuesday, February twelfth, two thousand two. Alright, शुरू करते हैं Sunaina के इंट्रोडक्शन से। Sunaina 16 साल की है और हमारे School Of Ishq की 11th class में है। आपको ऑलरेडी ये पता है कि Sunaina Suhana की बेस्ट फ्रेंड है और ये भी याद होगा कि डे वन के एंड पर Sunaina ने सुहाना को एडवाइस दी थी कि सुहाना को अपने इस Promposal Day की कहानी खुद लिखनी चाहिए।
जैसा आपको शायद फील हो रहा है, Sunaina एक बहुत अच्छी दोस्त है। इतनी अच्छी कि वो बस अपनी बेस्ट फ्रेंड को खुश देखना चाहती है। और Sunaina के लिए खुशी सच से थोड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसीलिए जब Sunaina ने कल सुहाना को ये एडवाइस दी थी, उसने उसे सच नहीं बताया। नहीं बताया कि वो जानती है कि सुहाना की चिट पर किसका नाम लिखा है, क्योंकि Sunaina को लगता है कि प्यार को पाने के लिए सब जायज़ है। इनफैक्ट सुहाना की फिजिक्सोलॉसफी की तरह Sunaina का भी एक बिलीफ सिस्टम है। Sunaina को लगता है कि लव बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। पता नहीं क्यों ये मूवीज, बुक्स और गानों में इसे सब इतना मुश्किल सा बना देते हैं। Sunaina जानती है प्यार क्या है। एक लॉक, एक ताला, एक बंद बक्सा, एक लॉक्ड खजाना। और जिस तरह हर ताले की एक चाबी होती है, Sunaina के प्यार के इस ताले की भी एक ही चाबी है। Sunaina को लगता है कि उसे जिंदगी में एक ही बार प्यार होना है, एक ही इंसान से होना है और एक ही इंसान को उससे होना है। एक लॉक, एक की, एक ताला, एक चाबी। और Sunaina अपने इस ताले की चाबी को सिर्फ किसी को भी नहीं देने वाली है। इनफैक्ट वो पिछले चार साल से कुछ कैंडिडेट्स को कंसिडर कर चुकी है और करीब दो साल से एक ही लड़का रह गया है उसकी लिस्ट पर। Sunaina की क्लास में ही है वो भी। और ताकि इस एवैल्यूएशन प्रोसेस में कुछ एक्सटर्नल इश्यूज ना आए, Sunaina ने उस कैंडिडेट को ये सब नहीं बताया है, क्योंकि वो क्यों अपना और उसका टाइम वेस्ट करेगी अगर वो श्योर ही नहीं है उसके बारे में। इसलिए ये Promposal Day बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज Sunaina के ताले की चाबी उसे प्रपोज करने वाली है। वाला है? एनीवे, अभी सुबह के आठ बज के एक मिनट हुए हैं और Sunaina भाग रही है क्योंकि वो लेट है। उसे ठीक आठ बजे मिलना था स्टूडेंट प्रेसिडेंट से प्रपोजल रूम के बाहर, क्योंकि Sunaina School Of Ishq की Student Union की Vice-President है।
ये Sunaina का पहला प्रॉम है और उसका पहला Promposal Day भी है ऑब्वियसली। और इस दिन में सब कुछ स्मूथली और फेयरली जाए, वो Sunaina की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिसे वो बहुत सीरियसली लेती है। लेकिन फिर भी Sunaina लेट है। सिर्फ एक मिनट लेट, क्योंकि उसे आज फिर से बस लेनी पड़ी। इवन दो उसने अपने पापा से कहा था कि आज उसे जल्दी ड्रॉप कर दें, लेकिन एज यूजुअल वो अपनी लेट नाइट पार्टी से लेट आए और सोते रहे। लेकिन ये बस राइड भी इतनी बुरी नहीं थी। Sunaina अपनी बेस्ट फ्रेंड सुहाना के साथ थोड़ा और वक्त गुजार पाई। उसके चेहरे पर वो खुशी देख पाई जिसके लिए उसने काफ़ी मेहनत करी थी। और एज अ बोनस बस से उतरने के बाद Sunaina को अपने ताले की चाबी भी दिख गई और उसने Sunaina को देखकर एक स्माइल भी करी, जिससे Sunaina को भी एक कॉन्फर्मेशन मिल गई कि आज उसका पहला Promposal सक्सेसफुल जाएगा। अगर Sunaina के पास थोड़ा सा भी वक्त और होता तो वो रुककर उससे बात करने की कोशिश करती। पिछले चार साल में दोनों ने मुश्किल से चालीस शब्द कहे होंगे एक दूसरे को, लेकिन अब जब दोनों को पता है कि वो एक दूसरे को पसंद करते हैं तो कुछ तो नया मिल जाता बात बढ़ाने के लिए। एनीवे, तो फिलहाल आठ बज के पाँच मिनट पर Sunaina Promposal रूम के बाहर खड़ी है और अपने प्रीफेक्ट्स को गाइड कर रही है ताकि कोई भी स्टूडेंट लाइन और Promposal रूल्स को ना तोड़े। यूजुअली सबसे ज़्यादा स्टूडेंट ट्रैफिक होता है आठ से साढ़े आठ बजे तक। फिर साढ़े आठ क्लासेस शुरू होती हैं और क्लासेस में ट्रैफिक कम रहता है और फिर हर पीरियड के बीच में फिर से ट्रैफिक बढ़ जाता है। Sunaina का प्लान ये है, क्योंकि वो अब जानती है कि उसकी चाबी, आई I mean mean, उसके क्रश को पता है कि Sunaina उसे पसंद करती है। Sunaina साढ़े आठ बजे के बाद जाकर अपना Promposal प्रॉम बुक में डाल देगी। फिर जब वो आएगा वो देख लेगा कि Sunaina का नाम उसके पेज पर लिखा है। फिर उसके लिए आसान हो जाएगा Sunaina के पेज पर अपना नाम लिखवाना। Sunaina अपना काम करती रही, लाइन आगे बढ़ती रही और फिर आठ बज के पंद्रह मिनट पर Sunaina के Promposal Day का पहला ट्विस्ट हुआ। Sunaina का क्रश उसके सामने आ गया। उसने Sunaina को हाय कहा और पूछा अगर वो क्लासरूम में जा सकता है। Sunaina ने कहा श्योर, और एक स्माइल के साथ उसे अंदर भेज दिया।
Sunaina ने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था। शायद उसका प्लान कुछ ज़्यादा ही अच्छा चल रहा था। जब वो बाहर निकला, उसने Sunaina को thank you कहा और अपनी क्लास की तरफ़ चला गया। Sunaina ये सब प्रोसेस ही कर रही है और सोच ही रही है कि कब साढ़े आठ बजेंगे और वो अंदर जाकर इस प्रपोजल को लॉक कर पाएगी। और फिर आठ बज के बीस मिनट पर लाइन में सबसे आगे खड़ी है उसकी बेस्ट फ्रेंड। Sunaina को सुहाना को देखकर बहुत खुशी हुई। वो समझ गई कि सुहाना फाइनली अपने एक्स को भुलाकर एक नए प्यार को मौका दे रही है। Sunaina इसलिए भी खुश है क्योंकि जिस लड़के का नाम सुहाना की चिट पर लिखा था, वो Sunaina का दोस्त है। सब कुछ प्लान के हिसाब से जा रहा है। आठ बज के पैंतीस मिनट हो गए हैं और अभी के लिए लाइन खत्म हो गई है। Sunaina अब क्लासरूम के अंदर जा रही है अपना प्रपोजल प्रॉम बुक में डालने। प्रेसिडेंट ऑलरेडी थकी हुई है। इन 35 मिनट में 50 स्टूडेंट से ऊपर को प्रॉम बुक में ऐड कर चुकी है। और क्योंकि Sunaina Vice-President है, प्रेसिडेंट उसको प्रॉम बुक पकड़ा देती है और बाथरूम ब्रेक के लिए चली जाती है। Sunaina इलेवेंथ के एसेस के पेजेस को फ्लिप करते हुए सोच रही है कि कैसे पिछले 24 घंटे में उसकी पूरी लाइफ बदल गई है। और फिर आता है Sunaina के Promposal Day का दूसरा ट्विस्ट। Sunaina के पेज से पहले आता है सुहाना का पेज और उस पर लिखा है रोहान, Sunaina के क्रश का नाम। Sunaina पेज टर्न करती है अपने पेज पर, जिस पर किसी का नाम नहीं लिखा। Sunaina अभी हाफ शॉक्ड हाफ कंफ्यूज्ड है। शायद प्रेसिडेंट ने कोई गलती कर दी। Sunaina सुहाना दोनों एक साथ ही हैं, तो गलती करी होगी, राइट? आमतौर पर Sunaina बिल्कुल रूल्स फॉलो करती है, लेकिन आज कोई आम दिन नहीं है। और क्योंकि उसे पता है कि प्रेसिडेंट किसी भी सेकंड वापस आ सकती है, वो जल्दी से आवर्स में जाती है रोहान के पेज पर और वहाँ लिखा मिलता है Sunaina को उसका third twist of the day, Suhana.
प्रेसिडेंट दो गलतियाँ तो नहीं कर सकती और तभी उसके पीछे से एक आवाज़ आती है। Sunaina you know तुम्हें ये करना अलाउड नहीं है राइट Sunaina के पीछे खड़ी है उसकी प्रेसिडेंट। वो देखती है कि Sunaina कौन से पेज पर है और कहती है, आ, रोहान सरप्राइजिंग राइट वो और सुहाना? तुम्हें पता था क्या? नहीं, Sunaina कहती है। एनीवे anyway, तुमने अपना प्रपोजल डाला? नहीं। Okay good should be in my handwriting anyway बोलो, कौन है वो? Sunaina प्रेसिडेंट के सवाल को एक सेकंड के लिए सोचती है और इस एक सेकंड में सौ बातें सोचती है। हर पॉसिबिलिटी हर आइडिया और फिर आती है एक नाम पर। वो नाम जिसके साथ ये सब शुरू हुआ था। Sunaina अपनी प्रेसिडेंट की तरफ़ देखती है और कहती है, Rohan R O H A N. और आज की कहानी यहीं तक। ऐसा हो सकता है कि Sunaina की तरह आप भी थोड़े शॉक्ड या कंफ्यूज्ड हैं। सब्र रखिए, अभी तो काफ़ी कहानी बाकी है। अभी तो रोहन से मिलना बाकी है। मेरा नाम है Lakshya Datta और आप सुन रहे हैं School Of Ishq. ये एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे बताइए इंस्टाग्राम पर at L A K S H Y A dot D और अगर आप इस शो को सपोर्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम की बायो के लिंक पर क्लिक कीजिए टू शो your Ishq. मिलते हैं अगले एपिसोड में, जिसका नाम है Day 2 Rohan.